Hey guys, welcome and welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो ये देखिए, आज की जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा ख़ास है, बहुत पौष्टिक है, बहुत ज़्यादा सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। अगर जो कोई वेट लूज़ करना चाहता है तो उनके लिए भी बहुत अच्छी है। तो ये रेसिपी है मूँगलेट। तो यहाँ पे मैंने सॉस और ये शेजवान चटनी के साथ इसको रखा हुआ है, सर्व किया हुआ है। तो moonglet recipe बहुत ज़्यादा अच्छी है खाने में और टेस्टी भी है। सारी सब्जियाँ इसमें होती हैं जो कि खाने को और ज़्यादा स्वाद में ले आती हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं रेसिपी। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो moonglet बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे धुली हुई मूंग की दाल ली है। ये देखिए, छिलका बिना छिलका लगी हुई, आप छिलका लगी भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये मैंने धुली हुई मूंग की दाल ली है एक कटोरी। तो इसको हम पानी डाल के भिगो के रख देते हैं तीन से चार घंटे के लिए, उसके बाद हम यूज़ करेंगे इसका। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में ये धुली हुई मूंग की दाल ली है बिना छिलके लगी हुई। इसमें मैं पानी डाल देती हूँ। एक गिलास के करीब मैंने इसमें पानी डाला है और एक कटोरी मूंग दाल है। तो इसको मैं तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रख देती हूँ। फिर मैं इसका moonglet बनाऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो ये देखिए, तीन से चार घंटे होने के बाद बहुत बढ़िया तरीके से ये मूंग दाल फूल चुकी है और अब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए, मिक्सर जार में डाल के मैंने अच्छे से इसको ग्राइंड कर लिया था। पानी का यूज़ नहीं किया है मैंने, बिना पानी डाले ही इसको यू पीसा है। तो चलिए आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो moonglet बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सब्जियों का यूज़ किया है, जैसे कि ये शिमला मिर्च है, छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज है, उसको भी काट लिया है। गाजर है और यहाँ पे फ्रोज़न मटर है, आपके पास फ्रेश मटर है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे ये कॉर्न है एंड नेक्स्ट ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का मैंने क्रश करके अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लिया है। तो ये सब चीज़ें यूज़ करके moonglet तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एक बाउल में ये जो पिसी हुई मूंग की दाल ली थी उसमें हम ये सारी चीज़ें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। वन बाय वन हम सारी सब्जियां इसमें ऐड कर देंगे। गाजर ऐड करेंगे, शिमला मिर्च, और यहाँ पे जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट था उसको भी हम डाल देंगे। और अब जो हरी मटर है उसको भी डाल देंगे। एंड यहाँ पे जो कॉर्न है उसको भी हम ऐड कर देंगे। अगर आपके पास फ्रेश मटर है तो वो आप डाल सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर डालूँगी नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर डालूँगी मीठा सोडा, जो हम खाने का सोडा बोलते हैं। तो ये मैंने थोड़ा सा डाला है, दो चुटकी मीठा सोडा डाला है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हमें पानी की ज़रूरत लगेगी तो हम पानी भी इसमें थोड़ा सा एक कप के करीब पानी डालेंगे। ये देखिए, एक कप पानी नहीं लगा इसमें, आधा कप पानी ही यूज़ हुआ है। अब बैटर एकदम तैयार है मूँगलेट बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं मूँगलेट बनाना। तो गैस पे तवा चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम रखा है। तो तवा गरम हो चुका है, मैं ऑयल ब्रश कर देती हूँ इसमें। ऑयल ब्रश करने के बाद अच्छे से मैं फिर इसमें अपना जो बैटर तैयार किया था हमने उसको डालेंगे। तो यहाँ पे मैं ये जो बैटर था उसको डाल के अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी, फैला दूँगी। साइज़ अपने हिसाब से आप रख सकते हैं, जितना छोटा बड़ा आपको जैसा भी बनाना है तो आप वैसा रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अच्छे से फैला दूँगी इसको, बैटर को। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसमें डाल दिया है बैटर और अच्छे से फैला दिया है। तो अब मैं इसको कवर कर देती हूँ एक ढक्कन से और दो से तीन मिनट तक हम अच्छे से इसको भाप में पकने देते हैं। तो दो से तीन मिनट के बाद हम चेक करेंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब जो ऊपर का हिस्सा है उसमें हम घी अप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ पे घी का यूज़ कर रही हूँ, आप ऑयल बटर जो आपको सूटेबल लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं। घी अप्लाई करने के बाद मैं इसको दूसरी साइड से पलट दूँगी। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है ऊपर से। तो अगेन हम इसको ढक्कन से ढक देंगे और इसकी दूसरी साइड भी अच्छे से सेक लेंगे। तो दो से तीन मिनट फिर से हो चुके हैं। अब ये देखिए दूसरी साइड भी अच्छे से सिक चुका होगा। ये देखिए बहुत बढ़िया तरीके से ये सिक चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे ही हम दूसरा भी अच्छे से सेक लेते हैं। तो इसके लिए हम फिर से ऑयल ब्रश करेंगे इसमें और जो हमने बैटर रेडी किया था उसको डालेंगे।
तो तवे को ऑयल ब्रश कर दिया है। ऑयल ब्रश करना ज़रूरी है, वरना ये बैटर चिपक सकता है। तो ये देखिए, मैं इसमें डाल देती हूँ। मूँगलेट या डोसा कुछ भी आप बनाते हैं तो आप नॉन स्टिक तवे पे ही बनाइएगा तो वो चिपकेगा नहीं। तो फिर से मैं दूसरा डाल रही हूँ मूँगलेट और अच्छे से फैला दे रही हूँ इसमें। ये देखिए, अच्छे से फैला दिया है मैंने। अब फिर से मैं इसको एक ढक्कन से ढक देती हूँ और भाप में दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से कुक होने देती हूँ। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। वाह, ऊपर का हिस्सा अच्छे से पक चुका है, नीचे का भी हो चुका है। मैं इसमें ऑयल ब्रश कर देती हूँ ऊपर। तो यहाँ पे मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको पलट देते हैं हम आराम से। ये देखिए, ये भी बहुत बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो फिर से हम इसको ढक देते हैं और दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से इसको कुक होने देते हैं। इसके बाद हम इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए गर्मा गर्म। ये देखिए, मूँगलेट बनके एकदम तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी और पौष्टिक, बहुत अच्छा मूँगलेट बनके ये रेडी है। तो यहाँ पे मैंने ये टोमेटो केचप लिया है और ये शेजवान चटनी ली है। आप इसको ग्रीन चटनी, टोमेटो की चटनी, किसी भी चटनी के साथ इसको खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये खाने में। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आप करते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बच्चों को तो स्पेशली ये खिलाना चाहिए। इसमें बहुत ज़्यादा वेजिटेबल का यूज़ किया है, मूंग दाल का यूज़ किया है, जो कि बहुत हेल्दी रेसिपी है। तो एक बार ये ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है। सो गाइस, मूँगलेट बनके तैयार है और मैं भी टेस्ट करके देखती हूँ कि कैसा बना है। तो दिखने में तो बहुत यमी लग रहा है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा, बहुत अच्छा है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। और भी अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें और सेफ रहें, सुरक्षित रहें।